Everyone, Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. I am back with another new video, another recipe. अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं और आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
आज मैं बना रही हूँ कड़ी खाउसे और इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सबसे पहले कड़ी बनाएँगे, उसके लिए यहाँ पे मैंने लिया है एक चौथाई कप तेल। फ्लेम मैंने इसकी मीडियम रखी हुई है। अब इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून ज़ीरा। ज़ीरे को थोड़ी देर के लिए फ्राई करेंगे। ज़ीरे को थोड़ी देर फ्राई करने के बाद यहाँ पे मैं डाल रही हूँ बेसन का मिक्सचर। इसमें मैंने हाफ़ कप लिया था बेसन, एक कप दही में मैंने इसको ब्लेंड कर लिया था। साथ मैंने इसमें डाला था एक टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर और दो कप पानी डाल के मैंने इसको ब्लेंड कर लिया था। इसके साथ ही हम इसमें डालेंगे पाँच से छः कप पानी। पानी के बाद अब इसमें जाएगा नमक हस्बे जायका। अब हम वेट करेंगे जब तक कि इसमें एक उबाल आ जाए और फ्लेम को हाई कर देंगे। कढ़ी में यहाँ पे उबाल आ चुका है तो अब हम इसकी फ्लेम लो कर देंगे और इसको डेढ़ से दो घंटे के लिए पकने के लिए रख देंगे। बीच बीच में आपने इसको चेक करते रहना है और अगर पानी की ज़रूरत हो तो आपने इसमें पानी ऐड कर देना है। और जब तक कढ़ी बन के तैयार होती है तब तक हम चिकन का मसाला बना लेते हैं। यहाँ पे मैं कढ़ाई में डाल रही हूँ फिर से एक चौथाई कप तेल। फ्लेम मैंने इसकी मीडियम रखी हुई है। अब इसमें जाएगा एक कप चॉप किया हुआ प्याज। अगर आप एक मीडियम साइज़ के प्याज को लेकर चॉप कर लेंगे तो वो एक कप जितना हो जाएगा। प्याज को हम फ्राई करेंगे जब तक कि ये अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए। प्याज यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो चुका है तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक टेबल स्पून लहसुन अदरक का पेस्ट। अब इसमें डालेंगे एक कप चॉप किए हुए टमाटर। अगर आप दो मीडियम साइज़ के टमाटर लेके उसको चॉप कर देंगे तो वो एक कप जितने हो जाएँगे। टमाटरों को हम हल्का सा फ्राई करेंगे जब तक कि ये थोड़े से सॉफ्ट होने लगे। टमाटर यहाँ पे सॉफ्ट हो गए हैं और अब हम इसमें डालेंगे सवा पाव चिकन। चिकन को मैंने छोटा छोटा क्यूब्स में काट लिया था और अब चिकन को भी इस मसाले के साथ फ्राई करेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज हो जाए। चिकन का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है तो अब हम इसमें डेढ़ टीस्पून ये मसाला डाल देंगे जो मैंने घर पे ऑलरेडी बना कर रखा था। इस मसाले में जाएगा सेम क्वांटिटी में आपने लेना है हल्दी, ज़ीरा, धनिया और लाल मिर्चों का पाउडर। इन सबको आप अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करके आप मसाला इसमें डाल दें। एक टीस्पून आप कोई भी इसमें करी पाउडर ऐड कर सकते हैं या आपके पास कोरमा मसाला अवेलेबल हो किसी भी ब्रांड का, आप वो इसमें डाल दें। नमक डालेंगे हस्बे जायका और अब इन तमाम मसालों को मिक्स कर देंगे अच्छे से।
मिक्स कर देने के बाद अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक कप पानी। पानी डालकर इसको थोड़ा सा फिर से मिक्स करेंगे और मैं इसको अब पकाऊंगी पाँच से दस मिनट के लिए। फ्लेम मैंने मीडियम ही रखी हुई है इसकी, ताकि चिकन अच्छे से हमारा गल जाए। यहाँ पे चिकन का मसाला बनके तैयार है और इसमें मैंने थोड़ी सी ग्रेवी भी रखी है और अब हम इसमें ऊपर से डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया और हरी मिर्चें। अब चिकन को हम रख देंगे साइड में। और अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कड़ी भी हमारी बनके तैयार है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख लें, ना इतनी ज़्यादा पतली है, ना इतनी ज़्यादा थिक है ये। अब यहाँ पे मैंने प्लेट में ली हुई है स्पैगेटी। मैंने एक पैकेट स्पैगेटी ऑलरेडी बॉईल कर ली थी। इसके ऊपर हम डालेंगे ये कड़ी जो हमने तैयार की थी। कड़ी के बाद इसमें रखेंगे चिकन का मसाला जो हमने बनाया था। अब इसमें डालेंगे ऊपर से लेमन जूस और चाट मसाला। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और आखिर में इसमें ऊपर से डाल देंगे चिप्स। चिप्स आप कोई भी ले सकते हैं, स्पाइसी मसाले वाली। मैंने यहाँ पे लेज़ मसाला ली हुई है और ये खाउसे बनके हमारे तैयार हैं। Thank you for watching this video. अल्लाह हाफिज़।